Hello everyone, welcome to class number 22 of the topic MS Word. So आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे और कुछ एडवांस्ड टॉपिक के बारे में MS Word का। सो, आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे header एंड footer के बारे में कि हम हमारे डॉक्यूमेंट में header या फिर footer ऐड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, ये header footer क्या है, इन सब के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ये header एंड footer है क्या। What is header and what is footer. Header क्या है? Header is the information that appears at the top of each printed page in a document. जब हम MS Word को यूज करके कोई भी डॉक्यूमेंट बनाते हैं, उस डॉक्यूमेंट में जितने भी पेजेस हैं, हम चाहते हैं कि सारे पेजेस के टॉप में कुछ इंफॉर्मेशन आए। एक बार ही लिखें पर वो हर एक पेजेस में आता रहे। तो वो हेड किसी भी डॉक्यूमेंट में जितने भी पेजेस हैं, सारे पेजेस के टॉप में अगर हम कुछ इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं header. और एक डॉक्यूमेंट में जितने भी पेजेस हैं, सारे पेजेस के नीचे अगर हम कुछ इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं footer. जैसे कि हम सारे पेजेस के नीचे पेज नंबर देते हैं, है कि नहीं, तो वो एक तरह का हो जाता है footer, क्योंकि हम एक पेज में पेज नंबर देते हैं वो ऑटोमेटिकली बाकी सारे पेजेस में आ जाता है। वैसे ही हम चाहते हैं कि हर पेज में हमारा जो टॉपिक है, चैप्टर जो है, चैप्टर का नाम हर पेज में आए हम चाहते हैं, तो वहां पे वो इंफॉर्मेशन हम दे सकते हैं कहाँ पे, header में। Okay, so what is header? Header is the information that appears at the top of the page and footer is the information that appears at the bottom of the page. एक डॉक्यूमेंट में जितने भी पेजेस हैं उन पेजेस टॉप में जो इंफॉर्मेशन होता है वो header होता है, बॉटम में जो इंफॉर्मेशन होता है वो footer होता है। अभी हम देखेंगे कि अगर हम हमारे डॉक्यूमेंट के पेजेस में header एंड footer ऐड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो अगर हमें हमारे डॉक्यूमेंट में header एंड footer इंसर्ट करना है तो इंसर्ट टैब में जाना पड़ेगा। इंसर्ट टैब में जाने के बाद इंसर्ट टैब के अंदर वहां पे एक जगह पे होगा header एंड footer ग्रुप। उस header एंड footer ग्रुप के अंदर header एंड footer का ऑप्शन होगा। तो header को हम यूज करते हैं पेज के टॉप में इंफॉर्मेशन देने के लिए। तो अगर हमें header इंसर्ट करना है तो उसका स्टेप क्या है, पहले click on the insert tab, then go to header and footer group, then click on header command. Okay, header command में क्लिक करेंगे। header कमांड में क्लिक करने के बाद वहां पे वो हमें कुछ default formats, pre defined formats वो हमें प्रोवाइड करेगा। इनमें से जो फॉर्मेट्स हम यूज करना चाहते हैं वो फॉर्मेट्स में लेफ्ट क्लिक करेंगे, जैसे कि मैंने अभी लेफ्ट क्लिक किया।
लेफ्ट क्लिक करने के बाद वहाँ पे जहाँ पे हमें लिखना है, जैसे कि लिखा है यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइटल, वहाँ पे क्लिक कर देना है, लेफ्ट क्लिक कर देना है। लेफ्ट क्लिक करने के बाद डॉक्यूमेंट का जो भी टाइटल हम देना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट का टाइटल हम यहाँ पे इजीली दे सकते हैं। डॉक्यूमेंट का टाइटल दे दिए, उसके बाद सिंपली यहाँ पे close header and footer option में क्लिक कर देना है, तो हमारा header इजीली यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो ये हम फर्स्ट पेज में है, सेकंड पेज में जाते हैं, देखेंगे सेकंड पेज में भी header आ चुका होगा। एक भी पेज में अगर हम header ऐड करते हैं तो वो हमें ऑटोमेटिकली सारे पेजेस में header दिखाने लगता है। ओके, तो I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि हमारे डॉक्यूमेंट के पेजेस में अगर हम header को ऐड करना चाहते हैं तो हम header को कैसे ऐड कर सकते हैं। अभी हम देखेंगे कि अगर हम हमारे डॉक्यूमेंट के पेजेस में footer ऐड करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। वही सेम प्रोसेस है। Click on insert tab, then go to header and footer group, then click on footer command. यहाँ पे header कमांड की जगह पे footer कमांड में क्लिक करेंगे। वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हमें प्री डिफाइंड ऑप्शंस प्रोवाइड किया होता है, तो उनमें से जो ऑप्शंस हमें चाहिए वही ऑप्शंस को हम वहाँ पे क्या करेंगे, उन ऑप्शंस को हम वहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। ओके, ये कुछ ऑप्शन है, तो यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया, देखो footer में आ चुका है ये। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ये जो footer में आया है यहाँ पे हम इजीली footer में जो चाहे वो लिख सकते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पे चैनल का नाम लिख लिया, पेज नंबर यहाँ पे वन है और कुछ footer में ऐड नहीं करना है तो क्लोज header एंड footer में क्लिक कर देना है, तो हमारे पेज में यहाँ पे footer ऐड हो चुका होगा। है, ये फर्स्ट पेज है। तो सेकंड पेज में क्या आना चाहिए, पेज नंबर टू आना चाहिए। देखो पेज नंबर टू आ रहा है। वैसे अगर थर्ड पेज में जाएँगे तो वहाँ पे footer में INFO TECH पेज नंबर थ्री रहेगा। ओके, सो I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि अगर हम हमारे डॉक्यूमेंट के पेजेस में header ऐड करना चाहें या फिर footer ऐड करना चाहें तो वो कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। ओके, उसके बाद हम देखेंगे कि हमने जो header ऐड किया या फिर हमने जो footer ऐड किया उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं, उसमें कुछ चेंजेस लाना चाहते हैं, उसको एडिट करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं। अगेन इंसर्ट टैब में जाएँगे, उसके बाद अगर header को एडिट करना है तो header टैब, header कमांड में क्लिक करेंगे और वहाँ पे एडिट header का ऑप्शन है, एडिट header में क्लिक कर देंगे तो वो हमें जो हमारा header सेक्शन है उसको एक्टिव करके दे देगा। वहाँ पे हम कुछ भी एडिट करना चाहते हैं तो इजीली एडिट कर सकते हैं।
ओके, जैसे कि हमने यहाँ पे एडिट कर लिया एमएस वर्ड की जगह पे advanced feature of MS Word. उसके बाद एडिट हो चुका है, अभी फिर से close header and footer option में क्लिक कर देंगे। ओके, सो पता चला कि अगर हम header को एडिट करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। अभी अगर हम footer को एडिट करना चाहें तो footer को कैसे एडिट कर सकते हैं। अगेन इंसर्ट टैब में जाएँगे, header एंड footer ग्रुप में जाएँगे, footer कमांड में जाएँगे, वहाँ पे एडिट footer का ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अगर हम कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम इसको एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के बाद फिर से क्लोज header एंड footer के ऑप्शन में क्लिक कर देंगे तो वो चेंज हो चुका होगा, जो कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, हर पेज के footer में चेंज हो चुका होगा। सो I think आज के क्लास में हमने जो डिस्कस किया कि what is header, what is footer, how can we add header, how can we add footer, how can we edit header, how can we edit footer, इन सब के बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। सो I think आप लोगों को ये टॉपिक प्रैक्टिकली अच्छे से समझ आ चुका है। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.